तो फाइनली दोस्तों क्या आप भी अपने पासपोर्ट साज फोटो को कुछ इस तरह से एक ही किलिक में 6 पीस या फिर उससे ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो I have solution for you इसके लिए सबसे पहले आपको एक action फाइल की जरूरत पड़ेगी जिसे आप इस वीडियो के description से बड़े असानी से download कर सकते हैं action फाइल को download करने के बाद Photoshop को open करना है और फिर window पे क्लिक करके action पे क्लिक करना है action पे क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह का interface देखने को मिलेगा आपको यहाँ four line पे क्लिक करके load action को select करना है और उस download action फाइल को locate करके load पे क्लिक कर देना है load पे क्लिक करते ही आपको यहाँ पर new folder दिखने लगेगा जिसके इस side में क्लिक करने पर आपको 6 copy या फिर 42 copy दिखेगा यह वही action है जिसकी मदद से आप एक ही क्लिक में अपने photo को 6 copy या फिर 42 copy कर सकते हैं बस इसके लिए आपको इन 3 बातों का ध्यान देखना पड़ेगा नमबर वन आपका photo 4 ratio 5 में crop होना चाहिए मेरा मतलब आपके photo का size 4 ratio 5 में ही होना चाहिए अगर 4 ratio 5 नहीं है तो सबसे पहले आप उसे 4 ratio 5 में crop कर लें नमबर 2 आपके photo का resolution 300 होना ही चाहिए अपने photo का resolution चेक करने के लिए photo पे क्लिक करके ctrl plus alt plus i press करना है और यहां resolution में आप अपने photo का resolution चेक कर सकते हैं अगर 300 नहीं है तो simply आप यहां पे 300 टाइप करके ok पे क्लिक कर दें और नमबर 3 आपके photo का नाम 01 रहना ही चाहिए अगर नहीं है तो simply आप उस पे double click करके 01 कर दें अगर आपने यह तीनों काम अपने हर एक photo में कर दें तो यह action आपके लिए हमेशा काम करता रहेगा इसके लिए आपको बस अपने photo को select करने के बाद 6 copy पे क्लिक करके आपको ब copy पे क्लिक करके यहीं पे क्लिक कर देना और यह लिजिए आपका photo एक click में तयार है तो finally दोस्तों कुछ इस तरह से आप एक click में अपने photo को 6 copy या फिर 42 copy में convert कर सकते हैं तो चलिए this is end of this video अगर आप कोई video पसंद आया हो तो do like this video share comment and don't forget to subscribe this solution वाला thank you take care baba मिलते हैं अगले video